नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली खबर की बात करते हैं। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी की घटना को लेकर संयुक्त किसान मोर्चा ने देश प्रदेश सहित रीवा जिले में रेल रोको आंदोलन किया। आंदोलनकारी किसानों की मांग थी कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी को बर्खास्त कर गिरफ्तार किया जाए। ऐसे में रीवा शहर में संयुक्त किसान मोर्चा द्वारा सोमवार की दोपहर यानी आज 12 बजे रेल रोको आंदोलन आयोजित किया गया, लेकिन रीवा रेलवे स्टेशन में पहुंचने से पहले ही जिला प्रशासन ने किसानों को रोक दिया। ऐसे में विरोध स्वरूप एक सैकड़ा किसान धरने पर बैठ गए, जिनको गिरफ्तार कर चोरहटा थाना ले जाया गया है। जानकारी के मुताबिक सोमवार को देशव्यापी आह्वान के तहत रीवा रेलवे स्टेशन में शटल ट्रेन के पहिए रोकने की तैयारी संयुक्त किसान मोर्चा ने की थी। हालांकि आंदोलन को लेकर जिला प्रशासन पहले से ही पूरी तरह तैयार था। यहां रीवा पुलिस ने व्यापक घेराबंदी कर रखी थी। जैसे ही आंदोलनकारी रेलवे स्टेशन में प्रवेश करने लगे तो पुलिस ने सबको रोक दिया। पुलिस द्वारा रोके जाने के विरोध में एक सैकड़ा किसान स्टेशन के बाहर धरने पर बैठ गए। साथ ही आधा घंटे तक प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी भी की। बढ़ते हैं दोपहर तक की दूसरी खबर की ओर। Madhya Pradesh के बदलते मौसम में पोस्ट मानसून ने पिछले 24 घंटे के भीतर कई जिलों में पानी पानी कर दिया है, यानी हर जगह बारिश हुई है। ग्वालियर समेत भोपाल और इंदौर में तेज बारिश हुई, जिससे किसानों को खासा नुकसान हुआ है। ग्वालियर जिले में तेज हवा के साथ झमाझम बारिश हुई, जिसके कारण किसानों की मेहनत पर पानी फिर गया। तेज बारिश ने धान की फसल सहित बोवनी के खेतों को चौपट कर दिया है। हाल ही में बोई गई चना, मटर, सरसों की फसलें भी बर्बाद होने की कगार पर हैं। मौसम विभाग के मुताबिक ग्वालियर जिले में कल से अब तक इकहत्तर मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। बता दें, प्रदेश में दोपहर में धूप के साथ ही रातें सर्द होने लगी हैं। मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाड़ी में बना कम दबाव का क्षेत्र आंध्र प्रदेश तट के आसपास सक्रिय है और इस वेदर सिस्टम के कारण ही Madhya Pradesh में मौसम बदल रहा है।